जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगस्त माह के चौथे सप्ताह के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये अगस्त माह का अंतिम सप्ताह कैसा रहेगा और इन सात दिनों में कुंभ राशि के लोगों के लिए किस तरह से स्थितियां जो हैं वो परिवर्तन होंगी, जानेंगे 22 अगस्त से 28 अगस्त तक के कुंभ राशि फल के बारे में। इन दिनों में क्या शुभ तिथि होगी, क्या शुभ योग होगा और उनके अनुसार आपकी जो दिनचर्या है वो किस तरह से व्यवस्थित होगी, किस तरह से परिवर्तित होगी, किन चीज़ों में आपको लाभ मिलेगा, किन चीज़ों से आपको सावधान रहना है, आपकी शिक्षा के बारे में, आपके स्वास्थ्य के बारे में, आपका प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल का आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो लिए तो चलिए जान लेते हैं कि 22 अगस्त से 28 अगस्त तक का जो चंद्रमा की स्थिति है वो क्या है और क्या इन दिनों में शुभ योग बन रहे हैं। दोस्तों, इस सप्ताह की शुरुआत बहुत ही शुभ दिन से हो रही है क्योंकि 22 अगस्त का जो दिन है ये शनिवार का दिन है और शनिवार से गणेश उत्सव शुरू हो रहा है। यानी जो जातक इस दिन गणेश भगवान जी को अपने घर लेकर आते हैं और 10 दिनों तक ये गणेश उत्सव चलता है। 10 दिनों तक भगवान गणेश की पूजा प्रतिष्ठा की जाती है और उसके बाद अनंत चतुर्दशी के दिन इनका विसर्जन किया जाता है। तो सबसे पहले तो आप सभी को गणेश चतुर्थी महापर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बहुत ही शुभ तिथि के साथ इस दिन की, इस सप्ताह की शुरुआत हो रही है। और ये जो दिन होगा, ये देखिए शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि, हस्त नक्षत्र इस दिन होगा, साध्य और शुभ नाम के योग बनेंगे। सूर्य जो है इस दिन सिंह राशि में होंगे और चंद्रमा इस दिन कन्या राशि में होंगे। इस दिन रवि योग बन रहा है और सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है। बहुत ही शुभ ये समय रहने वाला है। 28 अगस्त की यदि बात करें, 28 अगस्त चंद्रमा धनु राशि में होंगे और 22 से 28 जो अगस्त का दिन है, इन दिनों में जो चंद्रमा की स्थिति होगी वो कन्या, तुला, वृश्चिक और धनु, इन चार भावों में होगी। यानी ये चार भाव सक्रिय अवस्था में रहेंगे। यानी आपके आठवें, नौवें, दसवें और ग्यारहवें भाव में चंद्रमा की स्थिति होगी। तो एक तो एक सप्ताह की शुरुआत बेहद खास हो रही है। अगर आप भी गणेश जी को अपने घर लाते हैं तो बहुत पूरे हर्षोल्लास के साथ इस उत्सव को मनाइए। और आठवें भाव में चंद्रमा की स्थिति होगी जो कि 22 अगस्त का दिन है। तो ये जो समय होगा, एक तो ये आपके लिए आपके लक्ष्यों के प्रति जो आपके प्रयास हैं उनसे आपको थोड़ी सी थकान दे सकता है।
तो इस थकान को दूर करने के लिए समय समय पर आपको आराम करना चाहिए, क्योंकि चंद्रमा अष्टम भाव में है और जब चंद्रमा अष्टम भाव में होते हैं तो कहीं ना कहीं आपको मानसिक रूप से थोड़ा सा परेशान करते हैं। इसीलिए आपको थोड़ा सा इस दिन आपको जरूर सावधान रखना है, सावधान रहना है। फिर चंद्रमा राशि परिवर्तित कर लेंगे और आपके नवम भाव में आ जाएंगे। तो देखिए, नवम भाव में जो आए चंद्रमा की स्थिति होगी ये आपके लिए बेहद लाभदायक होगी। यहाँ आपके विचारों की सराहना होगी, आपकी सलाह लोगों के काम आएगी, आपके अधिकारियों के लिए आपका जो काम है वो बड़ा अच्छा प्रशंसनीय होगा और आपके कार्यक्षेत्र पर जमकर आपके काम की प्रशंसा होगी। ये जो स्थितियां होंगी ये बेहद खास होंगी। निजी जीवन में भी आपको अपने परिवार का सपोर्ट मिलेगा, अपनी माँ की तरफ से आपको लाभ मिलने का बड़ा अच्छा योग है। यानी मातृपक्ष की तरफ से जो ननिहाल है वहाँ से भी कोई बड़ा लाभ मिलने की उम्मीद आपके लिए बनी हुई है, क्योंकि इस दौरान चंद्रमा नवम भाव को मजबूत कर रहे हैं। नवम भाव को मजबूत करेंगे तो यहाँ आपके लिए भाग्य के द्वार खुलेंगे। जो ये जो नवम भाव है धर्म का भाव भी होता है और उच्च शिक्षा का भाव भी एक माना जाता है। ऐसे में जो कला से जुड़े हुए लोग हैं उनके लिए अच्छा समय रहेगा। आप अपने ज्ञान की बढ़ोतरी कर पाएंगे। आप किसी के कुछ ऐसी पुरानी बुक्स पढ़ने के लिए भी यहाँ प्रेरित होंगे जिनकी मदद से आप कुछ प्लानिंग कर सकते हैं। इन दिनों में विद्यार्थियों के लिए किसी कोर्स के लिए जाने का मन हो सकता है, कुछ कोर्स की शुरुआत करना चाहते हैं, कुछ नया सीखना चाहते हैं या कुछ नया तकनीकी ज्ञान सीखना चाहते हैं, तो उन चीज़ों की प्लानिंग भी आप करते हुए नजर आएंगे। इसके साथ ही कुंभ राशि के लिए तीसरे भाव में मंगल भी हैं, जो आपके लिए उत्तम रिजल्ट देने वाले साबित हो रहे हैं। मंगल का प्रभाव भी आपके ऊपर इन दिनों में चल रहा है, गणेश कृपा भी आपके लिए है। इसके बाद चंद्रमा राशि परिवर्तित करेंगे। मध्य सप्ताह में चंद्रमा आपके दसम भाव में होंगे, यानी कि आपके कर्म क्षेत्र के भाव में होंगे। और कर्म क्षेत्र के भाव में, दसम भाव में, यहाँ देखिए स्थितियां बेहद अनुकूल होंगी। आपका कर्म प्रभावित होगा, आप अपने काम के प्रति ज़्यादा समर्पित होंगे, आप काफ़ी मेहनती होंगे। वैसे भी जो कुंभ राशि के जातक होते हैं वो काफ़ी मेहनती होते हैं, लेकिन यहाँ आप अपने काम को लेकर कुछ ज़्यादा ही मेहनती रह सकते हैं, अपने काम के प्रति काफ़ी ईमानदार रह सकते हैं। यानी कुछ भी करने से पहले आप अपने जो आपके कार्य है उसको पूरा करना चाहेंगे, बाद में आप दूसरे कामों को करेंगे। और आपकी ये जो निष्ठा होगी अपने काम के प्रति, ये ज़रूर आपको लाभ दिलाएगी, आपको आगे बढ़ा कर रहेगी। ये जो दसवां भाव होता है ये आपके लाभ का भाव भी होता है, ये आपके लाभ को भी दिखाता है। तो यहाँ उन लोगों के लिए बेहद अच्छा समय रहेगा जो पेट्रोलियम से जुड़े हैं, जो खनिज से जुड़े हैं, यानी जो ज़मीनी उत्पाद होते हैं उन चीज़ों से जुड़े हुए हैं, उनका व्यापार करते हैं, उनके लिए ये समय काफ़ी लाभदायक रहेगा। कहीं ना कहीं से आपको इस दौरान इन चीज़ों में अच्छा लाभ देखने को मिलेगा या आप एक बहुत अच्छी डील फाइनल कर पाएंगे, तो उनके लिए ये समय काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। अगर सप्ताह के अंत की बात करें तो चंद्रमा की स्थिति ग्यारहवें भाव में होगी, लाभ भाव में होगी और ये जो लाभ भाव की स्थिति है ये भी अनुकूल है, क्योंकि यहाँ देखिए गुरु मौजूद हैं ग्यारहवें भाव में, साथ ही केतु भी मौजूद हैं। गुरु और केतु का प्रभाव आपके लिए यहाँ अच्छा रहेगा। लाभ भाव में धन भाव का स्वामी होना, लाभ भाव में जो धन के प्रवाह को करने वाला है, धन का कारक है गुरु, उसका होना आपके लिए शुभ फल देने वाला होगा। यानी कि आप जो मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत का फल आपको मिल सकता है। विद्यार्थियों के लिए ये समय काफ़ी अनुकूल है। आप अपनी विद्या को लेकर, आप अपनी शिक्षा को लेकर काफ़ी पॉजिटिव होंगे। आप आगे खुद से बढ़ना चाहेंगे, खुद मेहनत करना चाहेंगे, तो ये समय काफ़ी अनुकूल आपके लिए बना हुआ है। और यदि हम आपके पारिवारिक जीवन की और निजी जीवन की बात करें तो ये पूरा सप्ताह आपके पारिवारिक जीवन के लिए बेहद अच्छा है। बहुत ही अच्छा समय आप ये बिताएंगे अपने परिवार के साथ। और जो शादीशुदा लोग हैं उनके लिए भी समय अच्छा है। आप काफ़ी एनर्जी से भरपूर होंगे, साथी भी आपका सपोर्ट करेगा। प्रेम संबंध की यदि बात करें तो प्रेम संबंध भी सामान्य स्थिति से आपका चलता रहेगा। विद्यार्थियों के लिए भी समय काफ़ी अनुकूल है। हर तरह से अनुकूलता इस सप्ताह में आपके लिए बनी हुई है। और देखिए गणेश उत्सव चल रहा है और दस दिनों तक लगभग चलता है, एक सितंबर तक यानी ये रहेगा। तो ऐसे में आप भगवान गणेश की पूजा अर्चना ज़रूर करें और उन्हें दुर्वा ज़रूर अर्पित करें, क्योंकि गणेश उत्सव जो ये होता है यहाँ गणेश की कृपा आपको प्राप्त होती है। और क्योंकि ये प्रथम पूजनीय देव हैं तो इनकी पूजा अर्चना करना, इनको दुर्वा उत्पन्न करना, अर्पित करना, इनको मोदक अर्पित करना आपके जीवन में कई तरह की खुशियाँ लेकर आएगा और आपके जीवन को नई ऊर्जा से भर देगा। तो दोस्तों और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।